So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहां आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ। एचएएल की बात करेंगे तो स्टॉक में हमने कल कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में डिस्कशन किया था और हमने एक चीज़ क्लियर कर दी थी कि एचएएल में एक बड़े फॉल देखने को मिल सकते हैं। हालांकि मॉर्निंग में गिरावट आई, काफ़ी हद तक अगर देखें स्टॉक मॉर्निंग से ही गिरना स्टार्ट हो गया, बट एक सडन रिकवरी भी देखने को मिली। तो जिस न्यूज़ के बारे में हमने डिस्कशन किया था उसका एक काफ़ी बड़ा इम्पैक्ट यहाँ पर देखने को हमें मिला नहीं है, बट स्टॉक में कहीं ना कहीं अगर देखें एक प्रेशर तो है। यहाँ पर अगर देखें क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आए बीईएल के, अच्छे रिजल्ट्स थे, तो हो सकता है कि उसके हिसाब से कुछ पॉजिटिविटी नज़र आई कि यहाँ पर बीईएल के रिजल्ट्स अच्छे हैं तो एचएएल में भी एक बड़े जंप नज़र आ सकते हैं और एग्जैक्टली ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो एचएएल में आज अगर देखा जाए तो स्टॉक ने हमें चार हज़ार नौ सौ बीस रुपये के लेवल पे क्लोजिंग दी। यहाँ पर अगर देखें तैंतीस रुपये पैंसठ पैसे के अराउंड स्टॉक में एक बढ़त यहाँ पर सॉरी गिरावट नज़र आती है। और यहाँ पर अगर देखिए बारह बजे के बाद स्टॉक्स में एक बड़ी गिरावट आनी स्टार्ट हो गई थी और बाद में स्टॉक काफ़ी हद तक गिरा भी। पिछले पाँच दिनों में स्टॉक ने अच्छे रिटर्न दिया, काफ़ी अच्छी रैली स्टॉक में अगर देखें देखने को मिली बजट के बाद। और फिर कह सकते हैं उसके बाद थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आनी स्टार्ट हो गई है, क्योंकि काफ़ी लोगों को ऐसा लगता है कि स्टॉक आगे बढ़ेगा नहीं और काफ़ी लोगों को लगता है कि क्वार्टर वन बी एल के रिजल्ट्स अच्छे आए तो इसके रिजल्ट्स भी अच्छे आएंगे। तो यहाँ पर नेगेटिव न्यूज़ थी क्या? तो यहाँ पर अगर देखें GE falls short on engines nearly ninety percent less engines to be delivered to HAL. तो यहाँ पर जीई अगर देखें एक बड़ी अमेरिकन कंपनी है, तो उन्होंने यहाँ पर कुछ चीज़ें कही। In a significant setback for India's indigenous fighter jet program, uh, General Electric GE has drastically reduced its engine deliveries to HAL. तो यहाँ पर जो जी है उन्होंने यहाँ पे क्लियरली रिड्यूस किए हैं अपनी सप्लाईज को, जो एचएएल को यहाँ पर इंजन सप्लाई करता था, जो प्रोवाइड कराता था, तो उसको लेकर अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं इनकी ओर से यहाँ पर एक बुरी खबर आ रही है कि इंजन सप्लाई अभी नहीं कर पाएंगे। तो इसमें अगर देखिए सोलह इंजन सप्लाई करने थे, इसमें से सिर्फ दो इंजन ही सप्लाई हुए हैं, F four zero four I N twenty engines, और वो भी सितंबर में। और वही अगर देखें लगभग जो शॉर्टफॉल देखने को मिला, जो ये नाकाम रहे इंजन सप्लाई करने में उनकी यहाँ पर गिनती है चौदह। तो चौदह इंजन अभी भी अगर देखें नहीं आए हैं। इस साल की अगर बात करें तो एक बड़ी चीज़ हमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पर तेजस मार्क वन ए को लेकर ये न्यूज़ है। तेजस मार्क वन ए जो प्रोग्राम यहाँ पर चल रहा था काफ़ी बड़े लेवल पे, और इसी वजह से यहाँ पर एच एल जो है कहीं ना कहीं थोड़ा डिले हो पा रहा है। जो ये तैयार कर रहे हैं मार्क तेजस मार्क ए वन जो तैयार कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं डिले कर रहा है। ये टेक ओवर करने के लिए इंडियन एयरफोर्स नेवी को यहाँ पर जो डिलीवर करने वाले थे तेजस, तो यहाँ पर बिल्कुल इसी वजह से ये इसमें लेट हो रहा है। तो एक बड़ी बुरी खबर है इसके लिए। इसी वजह से स्टॉक में कहीं ना कहीं एक प्रेशर नज़र हमें आ सकता है आने वाले टाइम में भी। और वही अगर देखिए एच एल में आने वाले टाइम में कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स को डिस्कस करते हैं। 21 अगस्त 2024 एक्स DIVIDEND डेट है। अगर बात करें एच एल की तो एक्स DIVIDEND डेट इनकी ओर से अनाउंस यहाँ पर की गई थी 21 अगस्त 2024। तो यहाँ पर तेरह रुपये पर इक्विटी शेयर का DIVIDEND कंपनी की ओर से अनाउंस किया गया। तेरह रुपये आपको हर शेयर पे मिलेंगे अगर आप 21 तारीख से पहले बाय करते हो तो। 21 तारीख से पहले अगर आपने एच एल को ख़रीदा तभी आपको तेरह रुपये पर इक्विटी शेयर का DIVIDEND मिलेगा। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। तो बिल्कुल एच एल के लिए हम यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं, इसके लेवल्स को आगे देखेंगे। अब बात करते हैं बी ई एल की, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। रिजल्ट्स अच्छे रहे, इस वजह से स्टॉक में मॉर्निंग में हल्का गैप अप हुआ, फिर उसके बाद गिरावट रही और उसके बाद यहाँ पर साइडवे से रहा। बट कल एक अच्छी तेजी रही। पिछले पाँच दिनों में स्टॉक सत्रह रुपये पैंतालीस पैसे बढ़ चुका है फाइव पॉइंट एटी फोर परसेंट के बिहाफ पर। और गिरावट यहाँ पर अगर देखिए प्रॉफिट बुकिंग कह सकते हैं, तीन सौ सोलह रुपये तीस पैसे पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी। और वही अगर देखिए एक रुपये अस्सी पैसे के अराउंड स्टॉक में हमें एक फॉल देखने को मिलता है zero point fifty seven percent के बिहाफ पर। एक महीने में भी कई सारे अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में हम देखते आ रहे हैं। और वही अगर देखिए रिजल्ट्स के बाद कुछ बड़े फर्म्स की ओर से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें कही जा रही हैं। तो Morgan Stanley overweight on B E L after robust quarter one results, see 15% upside in P S U stock. तो यहाँ पर अगर देखें ये 15% का अपसाइड का पोटेंशियल स्टॉक में देखते हैं। आ, बिल्कुल भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड में gain on thirty first June July as Morgan Stanley has given overweight rating. और जो उनकी ओर से टारगेट है वो टारगेट इंक्रीज़ किया गया और तीन सौ चौंसठ रुपये का टारगेट इनकी ओर से यहाँ पर कहा गया है। बट वही यूबीएस अगर देखें इस पर अभी भी न्यूट्रल नज़र आते हैं, इस पॉइंट के ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए।
यहाँ पर अगर बात करें the revision comes after the government own aerospace and defence electronic company quarter one जो एबिप्टा यहाँ पर रहा वो काफ़ी अच्छा रहा, जो रेवेन्यू रहा वो काफ़ी अच्छा रहा, इसकी वजह से पॉजिटिव है।
बिल्कुल हर्षदा, देखिए, और वैसे भी जब 400 पार की बात हुई थी वो नंबर एनडीए का था, बीजेपी का नहीं था। और प्राइम मिनिस्टर ने एक बात कही थी कि जब उन्होंने 400 पार की बात कर दी, उन्होंने कहा कि हमने ऑपोजिशन को कंफ्यूज कर दिया क्योंकि अब उनका पूरा का पूरा आ, आ, जो जोर था वो इस चीज़ पे लग गया कि नहीं 400 नहीं होने देंगे।
Analyst at Morgan Stanley noted BEL has maintain its F Y twenty five guidance and anticipates receive of the significant Q R S A M quick reaction surface to air missile system order जो इन्हें मिला, इस वजह से भी यहाँ पर ये पॉजिटिव है।
तो मतलब एक तरीके से तो उन्होंने खुद भी कह दिया कि 400 तो खैर हम भी नहीं एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन 350 प्लस तो आ गया तो भी बहुत बड़ी बात होगी। देखिए मैंने कुछ सिनेरियोज बनाए हैं और ये सिनेरियोज हैं सिर्फ बीजेपी की सीटों के, और मैं एक चीज़ बता रहा हूँ, ये सिनेरियोज जो हैं ये मैं आपको उस दिन का हाईएस्ट पॉइंट बता रहा हूँ, हाईएस्ट पॉइंट, ठीक है ना।
तो ये कुछ अच्छी चीज़ें जो है इनकी ओर से कही गई। बट वही अगर यूबीएस की बात करें तो यूबीएस की ओर से कहीं ना कहीं कुछ नेगेटिव रिटर्न्स यहाँ पर आ सकते हैं, इनका ऐसा मानना है। तो इन्होंने न्यूट्रल रेटिंग दी है।
वहां से मार्केट रिगार्डलेस ऑफ कुछ भी हो प्रॉफिट बुकिंग करेगा ही करेगा, स्लिप होगा ही होगा।
BEL management guidance 15% top line and 15,000 crore order run seems fairly achievable.
बीजेपी की 320 प्लस सीटें बीजेपी की खुद की, in that case वो जो मेरा 23456 का टारगेट है प्लस उससे थोड़ा ऊपर 23,500 प्लस।
UBS however the foreign broker brokerage does not see major upside that intent. तो यहाँ पर ये अपसाइड मोमेंटम नहीं देख रहे ज़्यादा, तो ऐसा इनका मानना है।
अब 23,500 प्लस 23,600 हो, 23,700, 23,800, ये कहना बहुत टफ है।
बट यहाँ पर बीईएल अगर देखें रिजल्ट्स अच्छे हैं, कुछ बड़े फर्म मॉर्गन स्टैनली जैसे बड़े फर्म पॉजिटिव नज़र आते हैं, तो ये पॉजिटिव चीज़ें तो कहीं ना कहीं हमें नज़र आती हैं।
लेकिन अगर बीजेपी की खुद की 320 प्लस अगर दिखती है तो एक बार के लिए आपको 23,500 के दर्शन हो जाएंगे और वहां से फिर मार्केट हो सकता है थोड़ा स्लिप करे।
तो अब बात करें इन दोनों ही शेयर्स के लेवल्स की कि लेवल्स किस तरीके से काम कर रहे हैं और हमें किन पॉइंट्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए, तो वो चीज़ें भी इंपॉर्टेंट हैं।
300 से 320 सीटें बीजेपी की जो पिछली बार भी आई थी उनकी, अगर वो हो गया मामला तो मार्केट रहेगा 22,500 से लेके 23,200, ये करीब 700 पॉइंट की रेंज है।
तो इसके लेवल्स को हम डिस्कस अब करेंगे।
लेकिन ये आप मान के चलिए कि एक बार के लिए इस लेवल पे मार्केट का थोड़ा सा नियर टर्म पीक बनेगा।
तो पहले हम आ जाते हैं एचएएल के ऊपर।
270 टू 300 जिसमें बीजेपी को मेजॉरिटी मिल जाएगी, लेकिन एक वेफर थिन मेजॉरिटी होगी खुद की बीजेपी की।
तो एचएएल को हम फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखने वाले हैं। कल जो लेवल हमने डिस्कस किया उसके हिसाब से स्टॉक बिल्कुल वैसे ही रैली बताता हुआ यहाँ पर हमें नजर आया।
अगर ऐसा होता है तो 21,500 से लेके 22,000 करेक्शन आएगी तब हर्षदा, इसमें कोई डाउट मत रखिएगा अपने दिमाग में कि अगर ऐसे नंबर पे करेक्शन नहीं आएगी।
स्टॉक में हमने क्लियर कर दिया था कि यहाँ पर अगर देखें कहीं ना कहीं फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर, खासकर फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर क्लियर मैंने कर दिया था कि कहीं ना कहीं इसमें एक head and shoulder type pattern बनाने की ये स्टॉक जो है कोशिश कर रहा है।
ऐसे नंबर पे करेक्शन आएगी क्योंकि मार्केट ऑलरेडी काफ़ी चल चुका है। प्लस एक चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा, जुलाई में बजट आएगा, market उससे पहले भी थोड़ा सा एक बार के लिए नर्वस होगा। इलेक्शन रिजल्ट के बाद हमेशा ऐसा होता है।
ये चीज़ हमने कल क्लियर की थी और एग्जैक्टली वो चीज़ यहाँ पर देखी।
272 से कम <laughs> पूछना मना है इस समय, पूछना ही नहीं है ना, मैं कोई लेवल लिखना चाहता हूँ इसमें इस समय, ठीक है ना, क्योंकि वो तो खैर मार्केट के लिए एक, एक कैटेस्ट्रॉफिक इवेंट होगा, अभी उसकी बात नहीं करते हैं, ठीक है।
और स्टॉक अगर देखा जाए जो ऊपर की ये रेंज रही है, ऊपर की ये जो रेंज रही है इसको ये ब्रेक नहीं कर पाया अपसाइड की ओर और कंटिन्यू अगर देखो स्टॉक डाउन साइड की ओर ही आया है। तो ये रेंज के बारे में हम पहले भी कई बार डिस्कशन कर चुके हैं कि ऊपर से अगर देखा जाए तो एक इंपॉर्टेंट रैली यहाँ पर तभी आएगी जब स्टॉक ऊपर एक सस्टेन करेगा।
मेरे ख्याल से पहले दो केसेस की सर्ट की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, प्रोबेबिलिटी हर गेम मार्केट में प्रोबेबिलिटी का होता है, पहले दो केसेस की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है।
बट यहाँ पर अगर देखें कल से हम देख रहे हैं इस रेंज को ये ऊपर ब्रेक नहीं कर पा रहा और सीधा स्टॉक अगर देखें यहाँ से डाउन ट्रेंड बता रहा है।
इन that case also ये एक और रीज़न है हर्षदा कि मार्केट पिछले दो दिन में थोड़ा सा हल्का हुआ है।
तो गिरावट, बड़ी गिरावट कैसे आ सकती है और क्या लेवल ब्रेक करने पर बड़ी गिरावट आएगी, तो ये चीज़ देख लेते हैं।
क्यों? क्योंकि आप तेईस पाँच सौ के इतने करीब पहुंच गए थे, तेईस एक सौ तेईस दो सौ की आप ऑलमोस्ट बेस्ट केस को पचा चुके थे।
तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक अभी एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट के अराउंड है, क्योंकि जिस लेवल पे अभी ट्रेड कर रहा है उस लेवल पे ये पहले साइडवेज मोमेंटम बता चुका है।
ये भी एक कारण है कि मार्केट थोड़ा सा ऊपरी लेवल से हल्का हुआ और ये एक अच्छी चीज़ है, ये अच्छी चीज़ है। मैं जब, जब पिछली बार हम गिरे थे, मैंने एक चीज़ बोलते कि अच्छी चीज़ है कि मार्केट थोड़ा गिर गया है, एटलीस्ट स्कोप तो है रैली करने के लिए अगर कोई वाव फैक्टर आता है।
पहले भी अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं ये साइडवेज रह चुका है और यहाँ से ही एक बड़ी रैली इसने बताई थी।
अब यहाँ से अगर थोड़ा और गिर जाते हैं तो एक अच्छी चीज़ होगी कि मार्केट के पास फिर एटलीस्ट स्पेस तो होगी थोड़ा तीन और चार तारीख को रैली करने के लिए।
और अभी की अगर हम बात करें तो स्टॉक में ये जो रैली है सॉरी ये जो रेंज है, ये रेंज अगर डाउन साइड की ओर ब्रेक होती है तो स्टॉक में यहाँ से जो फॉल है वो कंटिन्यू हो सकता है, जो गिरावट है वो कंटिन्यू यहाँ पर हो सकती है। तो इस पॉइंट के ऊपर ध्यान रखो और एक कुछ इंपॉर्टेंट ट्रेड लाइन्स के ऊपर ध्यान भी आपको देना चाहिए, जैसे ये वाली ट्रेड लाइन्स होगी तो इस ट्रेड लाइन का भी कहीं ना कहीं ब्रेकडाउन हमें आज नजर आया, आ, क्योंकि यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पे स्टॉक अगर आप देखोगे तो एक सपोर्ट शो कर रहा था और जैसे ही इसने इस ट्रेड लाइन को ब्रेक किया है वैसे ही यहाँ से जो फॉल है वो कंटिन्यू हो सकता है।
बता दें कि मनी कंट्रोल पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को मनी कंट्रोल की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।
तो ये भी कुछ पॉइंट है। तो अभी देखना होगा कि किस साइड ये सस्टेन करता है, किस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर ये सस्टेन करता है। अब बात करें बी ई एल की, तो बी ई एल किस तरीके से काम कर रहा है, तो बिल्कुल फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखेंगे स्टॉक में क्या चीज़ें हमें देखने को मिलती है। आ, बिल्कुल डाउन ट्रेंड नज़र आया स्टॉक में। यहाँ पर अगर आप देखोगे एक गिरावट हमें देखने को मिली और वही अगर आप देखो तो स्टॉक में कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स के ऊपर भी आपको ध्यान यहाँ पर देना चाहिए। तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर हम देख लेते हैं ऊपर से, तो ये ट्रेड लाइन इंपॉर्टेंट रहेंगी, ये जो रेंज है इंपॉर्टेंट रहेगी।
एग्जिट पोल में तीसरी बार प्रचंड बहुमत से मोदी सरकार की वापसी की उम्मीद में रिकॉर्ड ऊंचाई पर बाजार।
पैरेलल चैनल मैं यहाँ पर बना देता हूँ,
निफ्टी बैंक, बैंक मिड कैप और स्मॉल कैप सभी नए शिखर पर 20 परसेंट से ज्यादा गिरा इंडिया विक्स।
तो इस पैरेलल चैनल के ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। तो इस पर्टिकुलर लेवल का ब्रेकआउट ज़रूरी है और अभी की अगर हम बात कर लें तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक जो है एक falling wedge type पैटर्न बनाने की कोशिश कर रहा है।
एग्जिट पोल में तीसरी बार फिर मोदी सरकार। न्यूज 18 के mega exit poll में एनडीए को 355 से 370 सीट मिलने की अनुमान।
बिल्कुल एक proper falling wedge type pattern जो है स्टॉक यहाँ पर बना रहा है।
नॉर्थ से लेकर साउथ तक दिख रहा है मोदी मैजिक।
ऊपर से क्लियरली आप देख सकते हो एक रेजिस्टेंस है, डाउन साइड की ओर से एक सपोर्ट है और इसी अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते अगर ब्रेकआउट मिला तो स्टॉक में एक अच्छी रैली आ सकती है।
ज्यादातर एग्जिट पोल में भी एनडीए को बम्पर बहुमत। अदानी ग्रुप के शेयर्स में सबसे ज्यादा तेजी, 20 लाख करोड़ के पार निकला ग्रुप का मार्केट शेयर।
बट वही अगर नीचे की ओर सस्टेन करता है 310 के नीचे तो गिरावट कंटिन्यू रह सकती है।
अदानी पोर्ट 11 परसेंट तो अदानी पावर 14 परसेंट दौड़ा।
तो वेट करेंगे ब्रेकआउट का, ब्रेकआउट अगर मिला तो बड़ी रैली की आप उम्मीद कर सकते हो।
साथ ही अदानी इंटरप्राइजेस में 9 परसेंट की तेजी।
बात करेंगे रुशील डेकोर लिमिटेड की और तीन सौ तिरपन रुपये का शेयर है, टेन एस टू वन का स्प्लिट कंपनी की ओर से अनाउंस किया गया।
सरकारी कंपनियों के शेयर्स में तेजी की बहार। बैंक, पावर, डिफेंस, ओएमसीज और रेलवे शेयर्स में सबसे ज्यादा खरीदारी।
एक शेयर के बदले दस शेयर मिलेंगे, दस शेयर में टूटेगा एक शेयर।
पावर ग्रिड में 10 परसेंट का upper circuit, REC, PFC, bank of Baroda 9-9 परसेंट ऊपर, एचपीसीएल, बीईएल और गेल में 7 से 8 परसेंट का उछाल।
नौ अगस्त 2024 date fix है, इससे पहले बाय करोगे इसका बेनिफिट आपको मिल जाएगा। ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें डिस्कस कर लिया। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो इनका एनालिसिस कर लेना।
इकोनॉमी के मोर्चे पर भी डबल गुड न्यूज। एफवाई ट्वेंटी फोर में अनुमान से ज्यादा 8.2 परसेंट।
साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। Thank.